Welcome to my channel and don't forget to subscribe it. Surveen Chawla एक भारतीय अभिनेत्री हैं, जो टेलीविज़न और फिल्म दोनों में अपने काम के लिए जानी जाती हैं। एक अगस्त उन्नीस सौ चौरासी को चंडीगढ़, भारत में जन्मी, उन्होंने 2000 के दशक की शुरुआत में अपने अभिनय करियर की शुरुआत की। यहाँ उनके जीवन और करियर पर एक विस्तृत नज़र डाली गई है। Surveen Chawla का जन्म चंडीगढ़ में एक पंजाबी सिख परिवार में हुआ था। छोटी उम्र से ही वह एक अभिनेत्री बनने की ख्वाहिश रखती थी। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा चंडीगढ़ में पूरी की और बाद में मनोरंजन उद्योग में बड़ा नाम कमाने के अपने सपनों को पूरा करने के लिए मुंबई चली गईं। Surveen Chawla का मनोरंजन की दुनिया में प्रवेश टेलीविज़न से शुरू हुआ। उन्होंने 2003 में लोकप्रिय टीवी धारावाहिक कहीं तो होगा से अपनी शुरुआत की, जहां उन्होंने चारू की भूमिका निभाई, जिसने उन्हें काफी ध्यान आकर्षित किया। शो में उनके प्रदर्शन ने उन्हें एक वफादार प्रशंसक आधार दिलाया और उन्हें टेलीविज़न उद्योग में एक होनहार अभिनेत्री के रूप में स्थापित किया। उन्होंने कसौटी जिंदगी की जैसी श्रृंखलाओं में भूमिकाओं के साथ टेलीविज़न में अपनी जगह को और मजबूत किया, जिसमें उन्होंने कसक का किरदार निभाया और काजल में, जिसमें उन्होंने मुख्य भूमिका निभाई। इन शो में उनके अभिनय को खूब सराहा गया और वह घर-घर में मशहूर हो गईं। टेलीविज़न पर महत्वपूर्ण पहचान हासिल करने के बाद Surveen Chawla ने फिल्मों की ओर रुख किया। उन्होंने 2008 में कन्नड़ फिल्म परमेशा पानवाला से अपनी फिल्मी शुरुआत की। बॉलीवुड में उनकी एंट्री 2014 में फिल्म हेट स्टोरी दो इंच से हुई, जिसमें उन्होंने मुख्य भूमिका निभाई। यह फिल्म व्यावसायिक रूप से सफल रही और इसने उनके अभिनय कौशल को प्रदर्शित किया, जिसने उन्हें फिल्म उद्योग में एक बोल्ड और प्रतिभाशाली अभिनेत्री के रूप में स्थापित किया। एक अभिनेत्री के रूप में सुरवीन की बहुमुखी प्रतिभा उनकी विविध फिल्मोग्राफी से स्पष्ट है। उनकी कुछ उल्लेखनीय फिल्मों में शामिल हैं। हेट स्टोरी दो इंच 2014 यह कामुक थ्रिलर उनकी बॉलीवुड में पहली फिल्म थी और व्यावसायिक रूप से सफल रही। अगली 2013 अनुराग कश्यप द्वारा निर्देशित इस फिल्म में उन्होंने अहम भूमिका निभाई थी और समीक्षकों ने भी इसे सराहा था। पार्च्ड 2015 एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रशंसित फिल्म जिसमें उन्होंने बिजली की भूमिका निभाई थी, जिसमें उन्होंने एक अभिनेत्री के रूप में अपनी क्षमता का प्रदर्शन किया था। 24 2016 एक भारतीय विज्ञानफाई थ्रिलर जिसमें उन्होंने सहायक भूमिका निभाई थी।
डिस्को सिंह 2014 एक पंजाबी कॉमेडी फ़िल्म जो एक बड़ी हिट रही थी। Surveen Chawla ने डिजिटल स्पेस में भी महत्वपूर्ण प्रभाव डाला है। उन्होंने समीक्षकों द्वारा प्रशंसित वेब सीरीज सेक्रेड गेम्स 2018 में अभिनय किया, जिसे नेटफ्लिक्स पर स्ट्रीम किया गया था। जोजो मस्कारेन्हास के उनके चित्रण को इसकी गहराई और जटिलता के लिए सराहा गया। वह आगे एक और वेब सीरीज हक से 2018 में दिखाई दी, जहां उन्होंने मेहर मिर्जा की मुख्य भूमिका निभाई। वेब सीरीज में उनके अभिनय ने उन्हें एक बहुमुखी अभिनेत्री के रूप में स्थापित किया है, जो मनोरंजन के विभिन्न माध्यमों के बीच सहजता से बदलाव कर सकती हैं। Surveen Chawla ने 2015 में अक्षय ठक्कर से शादी की। दंपति ने 2019 में अपने पहले बच्चे, ईवा नाम की एक बेटी का स्वागत किया। अपने व्यस्त कार्यक्रम के बावजूद, सुरवीन अपने पेशेवर और व्यक्तिगत जीवन को संतुलित करने में कामयाब रहती हैं। अक्सर सोशल मीडिया पर अपने पारिवारिक जीवन की झलकियां साझा करती हैं। अपने करियर के दौरान सुरवीन को कई पुरस्कार और नामांकन मिले हैं, जो उनकी प्रतिभा और उद्योग में योगदान को पहचान दिलाते हैं। उन्होंने टेलीविज़न और फिल्मों दोनों में अपने प्रदर्शन के लिए प्रशंसा प्राप्त की है, जिसने उन्हें भारतीय मनोरंजन उद्योग में प्रमुख अभिनेत्रियों में से एक के रूप में स्थापित किया है। अपने अभिनय करियर के अलावा Surveen Chawla अपने परोपकारी प्रयासों के लिए भी जानी जाती हैं। वह विभिन्न सामाजिक कार्यों में सक्रिय रूप से भाग लेती हैं और महिलाओं के अधिकारों और मानसिक स्वास्थ्य जैसे मुद्दों पर मुखर रहती हैं। वह अपने मंच का उपयोग जागरूकता बढ़ाने और समाज में सकारात्मक बदलाव की वकालत करने के लिए करती हैं। Surveen Chawla का टेलीविज़न अभिनेत्री से लेकर मशहूर फिल्म और वेब सीरीज स्टार बनने का सफर उनकी प्रतिभा, कड़ी मेहनत और दृढ़ संकल्प का सबूत है। अपने प्रभावशाली काम और अपने काम के प्रति प्रतिबद्धता के साथ वह महत्वाकांक्षी अभिनेताओं के लिए प्रेरणा बनी हुई हैं और भारतीय मनोरंजन उद्योग में एक प्रिय व्यक्ति हैं। Thank you for watching this video.